समाजवादी पार्टी के नेता स्वामी प्रसाद मौर्य ने मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम को लेकर के जो बयान दिया है, पहले तो ये राम को जब मानते नहीं हैं और जानते ही नहीं हैं तो इनको पूछने का अधिकार नहीं है। और स्वामी प्रसाद मौर्य को मैं इतने कहूँगा, अपने सनातनियों से कहूँगा, हिंदुओं से, कि एक व्यक्ति की जैसे होता है कि आदमी जुकाम हो गया तो नाक बह रहा है और डेली आदमी बाथरूम जा रहा है, लेटरिन जा रहा है, तो जो गंदगी निकलती है तो यह गंदगी है, यह सनातनियों की, हिंदुओं की गंदगी है जो निकल रहा है। तो स्वामी प्रसाद मौर्य जो है, यह सिर्फ ऐसी गंदगी है जिसकी दुर्गंध फैल रही है चारों तरफ, और जितना जल्दी हो सके ये गंदगी साफ होनी चाहिए, क्योंकि ये हद कर दिया है। जब ये हिंदू को नहीं मानता है, सनातन धर्म को नहीं मानता है, तो फिर इसको इस पर बयान ही नहीं देना चाहिए ना। इस तरह का जो बयानबाजी कर रहा है, पहले जानो, समझो, ग्रंथों को पढ़ो, गुरुजनों के पास जाके समझो, शास्त्रार्थ का विषय है, अगर आपको नहीं समझ में आता तो विद्वानों के पास जाके समझो। अब इस तरह की बयानबाजी मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम के विषय में कर रहे हो, इन्हें ये नहीं पता है कि देश में सौ करोड़ से ज़्यादा लोग मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम को अपने प्राणों से अधिक मानते हैं, इसलिए इस तरह की बयानबाजी जो है स्वामी प्रसाद मौर्य को भारी पड़ेगी।
अब बस एक ही जवाब है उनका, ये बाकी कुछ नहीं है, क्योंकि एक बार नहीं अनेक बार पढ़ा लिखा बुद्धिजीवी वर्ग का व्यक्ति और एक जिम्मेदार व्यक्ति का बार बार सनातन के ही बारे में बयान आना, दम हो अन्य मजहब के बारे में एक शब्द बोलकर देख ले, नहीं बोल सकता। हम सहिष्णु हैं, सनातनी हैं, क्या बात है। स्वामी प्रसाद मौर्य ने बोला, भगवान राम को ही तो बोला निर्जीव, क्या दिक्कत है, कोई हमारा क्या बिगड़ रहा है, इस भाव से करके और हम छोड़ देते हैं। ऐसा नहीं चलेगा। हिंदुओं के अंदर एक जागृति लानी पड़ेगी, हिंदू को जागरूक होना पड़ेगा। ऐसे कालनेमी राक्षस को मुंहतोड़ जवाब ऐसे देना पड़ेगा, तब जाकर ये सुधरेंगे, नहीं सुधरने वाले नहीं है। बताओ, इतने वर्षों के बाद मंदिर का निर्माण, उसके बाद हमारे ये सनातन परंपरा में ये व्यवस्था है चौबीस घंटा के अंदर, क्योंकि जिस जीव में प्राण प्रतिष्ठित हम लोग कर देते हैं मंत्रों के द्वारा, जब उसका भोग राग पूजा पाठ अगर नहीं हो तो करना पड़ता है। कई बार मंदिर इधर से उधर किया गया, हटाया गया, चल और अचल की व्यवस्था होती है।
चल प्रतिष्ठा वहां पर, अचल प्रतिष्ठा वहां पर की गई है, इसके नाते करना जरूरी थी। और इस प्रकार से उनका बयान आना निंदनीय है, दुर्भाग्यपूर्ण है। इसका पुरजोर विरोध करते हैं, निंदा करते हैं और सनातनी से कई बात कहते हैं। जय जय श्री राम।
देखिए, स्वामी प्रसाद मौर्य का दिमाग खराब हो चुका है और वो नास्तिक प्रवृत्ति का व्यक्ति है। उसकी बातों पे जो भी सनातन धर्मी हैं, इनको ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है। नास्तिक तो हमेशा ऐसा ही कार्य करेगा जो सनातन धर्म के विपरीत बोलते आया है व्यक्ति, वो सनातन धर्म के विपरीत बोलेगा ही। लेकिन उसका प्रतिकार करने का मतलब स्वयं गंदगी में जाना, इसलिए ऐसे नास्तिक व्यक्ति से बच के रहना चाहिए।
स्वामी प्रसाद मौर्य अब जीवन के अंतिम पड़ाव पर हैं। पागलपन की सारी सीमाएं पार कर चुके हैं। उनकी ये दशा बताती है कि शीघ्र ही यमराज के दरबार की शोभा बनने का समय आ गया है। अब उनका राम नाम सत्य होना बाकी है। इसलिए उनको चाहिए था कि अपने पापों का प्रायश्चित करें। जो अपशब्द उन्होंने अब तक निकाले हैं अखिल ब्रह्मांड नायक के विषय में, उसको वो स्वयं क्षमा मांग लें अपनी आत्मा से, क्योंकि मृत्यु के उपरांत उनको घोर नरक भोगना है। जो आया है वो जाएगा भी, और रामी स्वामी प्रसाद मौर्य भी अब उसी रास्ते पर हैं। 2025 की सुबह वह नहीं देखेंगे।